फ्रेंड्स, मैं आपका मेंटोर ए के सिंह और आज फिर हम अपनी तैयारी करेंगे, यानी कि जो nvs की तैयारी चल रही है हमारी, उसको देखेंगे और लाइब्रेरी के हम यानी कि लाइब्रेरियन की तैयारी कर रहे हैं। देखिए लाइब्रेरियन का मैं फिर दोबारा आज पांचवी वीडियो है, यानी कि पांचवी वीडियो है और मैं आज फिर यही कहूँगा, अगर आप लाइब्रेरी में अच्छा या एक अच्छी जॉब पाना चाहते हैं, जॉब को प्राप्त करना चाहते हैं, तो आपको ओल्ड पेपर यानी कि ओल्ड पेपर को रट के घेर दीजिए, यानी कि रट लीजिए, घोट के पी जाइए, जो भी आपको करना है वो कर लीजिए। चलिए तो आज की क्लास शुरू करते हैं बिना बकवास बिना देरी के। चलिए सबसे पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है, और एक चीज़ का मैं आपसे फिर कहूँगा, जितने भी अगर आप ओल्ड पेपर को देखें और आपको कहीं भी फुल फॉर्म मिले, यानी जैसे ये फुल फॉर्म के लिए तौर पर है तो फुल फॉर्म सारी लिख लें, यानी कि और एक चीज़ और उन्हें अलग अलग पढ़ें, क्योंकि library_science में जैसे I N D E S T इस तरह से पढ़ें। जैसे बहुत सारी चीज़ें इन्फ्लानेट है तो I N इन्फ्लानेट यानी net Indian information information जो नेटवर्क हैं, जितने भी डिल नेट है, इंफॉर्मेशन नेटवर्क है, इन्फ्लानेट है, तो इस रो है, जैसे I S N number है, ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। चलिए क्वेश्चन नंबर पहला का देख रहे हैं हम, I N D E S T संकाय डैश के लिए है, तो यानी कि संकाय विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी यानी कि डिपार्टमेंट की बात कही गई है, तो संकाय को डिपार्टमेंट कहते हैं, डी ई डिपार्टमेंट यानी कि डिपार्टमेंट कहते हैं, इस चीज़ का ध्यान रखना। चलिए आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखते हैं। इन्फ्लानेट यानी कि इंफॉर्मेशन library नेट, आपको पता ही मैंने बता दी थी का, यानी इन्फ्लानेट डैश का एक स्वायत्तशासी अंतर विश्वविद्यालय केंद्र है, तो वो क्या है, विश्वविद्यालय अनुदान आयोग यानी कि यूजीसी। यूजीसी। अब आपको एक क्वेश्चन आपको मिलता है, यूजीसी का जो यानी कि यूजीसी कब आया, और एक क्वेश्चन है नेक एन ए नेक कब आया, ये दो क्वेश्चन आपको पता होना चाहिए, लाइब्रेरी में कई बार पूछे गए हैं। चलिए आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर तीन है, ये एक सौ तीन लिखा गया है।
चलिए आगे क्वेश्चन नंबर तीन देख, वॉल पिक्चर सिद्धांत किसका एक सिद्धांत है? तो वो है फिल्क अनुक्रम, यानी कि ऑप्शन नंबर पहला हो जाएगा इसका आंसर। क्वेश्चन नंबर फोर देखते हैं, भारत में प्रथम लाइब्रेरी नेटवर्क होने का श्रेय किसे जाता है? तो सबको पता है किसे जाता है, आपको ये पता होना चाहिए, सबसे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, यानी कि आपको पता ही होना चाहिए किसको जाता है। देखिए अब यहाँ पे बहुत से बच्चे कंफ्यूजन में डिल नेट या सॉरी डिल नेट बोलो इंफॉर्मेशन नेटवर्क यानी कि इंफॉर्मेशन लाइब्रेरी नेटवर्क लगा देंगे, पर ये नहीं है, डिल नेट है, यानी कि दिल्ली लाइब्रेरी नेटवर्क है सबसे प्रथम लाइब्रेरी नेटवर्क का जो श्रेय जाता है। देखते हैं क्वेश्चन नंबर पाँच क्या कह रहा है, पुस्तकालय विज्ञान का कौन सा नियम खुली पहुंच की वकालत करता है? यानी खुली पहुंच की वकालत करता है, आपको पता ही है। देखिए मैं आपको एक चीज़ कह रहा हूँ, लाइब्रेरी में यानी कि लाइब्रेरी में five laws five laws important है। क्यों इम्पोर्टेंट है? देखिए फाइव लॉज का जो महत्व है वो इस तरह का महत्व है, जैसे लाइब्रेरी में बुक का महत्व है, यानी कि लाइब्रेरी में बुक का महत्व है, उसी तरह फाइव लॉज का महत्व है। वैसे पहले हम इसका आंसर देख लेते हैं, चौथा आंसर है यानी चौथा नियम। अब आपसे ये दो क्वेश्चन हर बार पूछे जाएंगे, यानी कि फाइव लॉज पूछा जाएगा, उसके वर्ष पूछे जा सकते हैं, उसकी कौन सा संस्करण चल रहा है, तो ये सब चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। इसलिए मैं कहता हूँ five laws, C C, D D C दोनों चीज़ें पता होनी चाहिए, यानी सी सी और डी डी सी और इनके नंबर। जैसे जे, कल के सेशन में हमने जे पता होना चाहिए था, जे क्या था, तो इसलिए आपको बहुत सारी चीज़ें पता होनी चाहिए। और five laws of library science में जब आपने बी लीव या एम लीव करा होगा तो उसके जो पहले यानी कि पांच लॉ संक्षिप्त रूप में आपको दे दिए गए हैं, ठीक है। पर जब अंदर पढ़ेंगे, जब अंदर उन्हें खोल के पढ़ेंगे, फुल फॉर्म पढ़ेंगे, तभी आप इस तरह के क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है बच्चों। चलिए आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर नौ देखते हैं, question number sorry question number six देखते हैं। इनमें से कौन सा है गौण दस्तावेज नहीं है? तो यानी कौन दस्तावेज किसकी बात कर रहा है, तो गौण दस्तावेज लाइब्रेरी हेराल्ड, यानी कि ऑप्शन नंबर वन हो जाएगा। चलिए आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सात देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सात क्या कह रहा है, स्वतंत्र भारत के पहले राष्ट्रीय पुस्तकालय अध्यक्ष कौन थे? तो थे बी एस केसवन। और बी एस केसवन का ये क्वेश्चन इम्पोर्टेंट, बहुत इम्पोर्टेंट है, यानी कि इम्पोर्टेंट है। इनके बारे में ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि ये कौन से यूनिवर्सिटी से पढ़े हुए थे, यानी यूनिवर्सिटी से पढ़े हुए थे, यानी कि विश्वविद्यालय से कौन से से पढ़े हुए हैं, विश्वविद्यालय से पढ़े हुए हैं और इन्होंने क्या करा हुआ था, यानी कौन सा कोर्स किया हुआ था, ये भी पूछा गया है। कभी कभी बच्चे को कन्फ्यूजन करने के लिए ये दे दिया जाता था डॉक्टर एस आर रंगानाथन, और रंगानाथन जी का नाम सोचते हैं बी एस केशवन का नाम छोड़ देते हैं बच्चे। चलिए आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर आठ देखते हैं। निम्न में से किस राज्य में सार्वजनिक पुस्तकालय कानून दो हज़ार नौ लागू किया गया है? तो वो है अरुणाचल प्रदेश, यानी कि अरुणाचल प्रदेश की बात आ रही है तो अरुणाचल प्रदेश में ये कानून की को लागू किया गया है, यानी कि ये कानून लागू किया गया है। तो इस चीज़ का ध्यान रखें। चलिए आगे चलते हैं कि आगे क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर हमारा, इसका क्या होगा आंसर सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नौ देखते हैं। कोलोन वर्गीकरण में टाइम आइसोलेट यानी कि आइसोलेट डैश स्तर का है। देखिए आइसोलेट की बात आती है यानी कि किसकी, कोलोन क्लासिफिकेशन यानी कि सीसी में आइसोलेट यानी कि आइसोलेट की जब बात आती है तो आपको पता होना चाहिए। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू। और एक चीज़ आपको पता होनी चाहिए, देखिए कोलोन क्लासिफिकेशन यानी कि C O L colon classification, classification, colon classification में आपको एक चीज़ आपसे पूछी जाती है P M E S T, यानी कि यानी कि P M E S T. अब ये जो इम्पोर्टेंट चीज़ है आपको पता होनी चाहिए। देखिए बताने को बहुत सारी चीज़ें हैं इम्पोर्टेंट, पर जब आप ओल्ड पेपर करते हैं, ओल्ड पेपर में कहीं ना कहीं इस तरह की चीज़ें मिलती हैं और आपको देखने के लिए मिलती है। अब P M E S T क्या है, पी से आपका बनेगा पर्सनैलिटी, यानी कि पी से क्या बनेगा पर्सनैलिटी, ठीक है। एम से क्या बनेगा matter, M double E T R matter. E से क्या बनेगा एनर्जी, एनर्जी, ठीक है। एस से क्या बनेगा space, S P C space, और टी से क्या बनेगा टाइम। ये जो है पांच चीज़ें कोलोन क्लासिफिकेशन में इम्पोर्टेंट है और इसी से हम कोलोन क्लासिफिकेशन के किसी भी किताब के नंबर डालते हैं, ठीक है बच्चों। चलिए आगे चलते हैं।
क्वेश्चन नंबर दस देखते हैं। कोलोन वर्गीकरण के मुख्य वर्ग डैश में पी का प्रथम स्तर भौगोलिक खंड में क्या, सॉरी भौगोलिक खंड में लिया गया है, तो वो कहाँ से लिया गया? उपयुक्त सभी, यानी कि ललित कला, इतिहास और विधि। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका आंसर। चलिए क्वेश्चन नंबर ग्यारह देखते हैं। ग्यारह क्या कह रहा है, भारत में पुस्तकालय विज्ञान में पहली पीएचडी डैश द्वारा प्रदान की गई थी। तो आपसे मैंने क्वेश्चन कई बार पूछा है, यानी कि अभी तक जितनी भी हमारी क्लास हुई है, चार क्लास हुई है, और चारों में मैंने आपसे पूछा है पीएचडी, एमलिव, एमफिल, ठीक है, B Liv, C Liv, D Liv, ये कौन कौन सी यूनिवर्सिटी ने पहली बार शुरुआत की थी, आपको रट लेना है, इससे आपको क्वेश्चन मिलेगा ही मिलेगा और आपको पता भी होना चाहिए कब शुरू किया ये वर्ष और पहला आदमी कौन था। तो इसका आंसर होगा पीएचडी दिल्ली यूनिवर्सिटी। और बी आपका जो एक क्वेश्चन मैंने पूछा था, ये वाला जो हमने क्वेश्चन करा है, बी लीव कहाँ शुरू हुए थे, आपको कमेंट सेक्शन में बताना है। आप वीडियो देखिए, जो पुरानी वीडियो यानी पुरानी क्लासेस हैं उन्हें देखिए और उनमें से ये आंसर ढूंढ के निकालिए, तब आपको कमेंट सेक्शन में आंसर बताना है। चलिए आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर बारह देखते हैं। निम्न में से कौन सा एक किसी पुस्तकालय का स्थायी रिकॉर्ड होता है, तो वो होता है accession register. Most important accession register. अगर आप लाइब्रेरियन हैं, भाई लाइब्रेरियन है तब तो आपको पता ही है एक्सेशन रजिस्टर, स्टॉक रजिस्टर और सेल्फ लिस्ट यानी कि लाइब्रेरी कैटलॉग का क्या महत्व है। सबसे ज़्यादा एक्सेशन रजिस्टर का महत्व है। फिर आता है स्टॉक रजिस्टर, यानी कि स्टॉक रजिस्टर इंपॉर्टेंट है। फिर हमारी और सारी चीज़ें आती हैं, यानी कि एक्सेशन रजिस्टर से हमारी सारी लाइब्रेरी का विवरण एक तरह से पता चल जाता है। चलिए आगे चलते हैं। तो क्वेश्चन नंबर तेरह क्या कह रहा है, नई साइक इंसाइक्लोपीडिया ब्रिटेनिया, यानी इंसाइक्लोपीडिया ब्रिटेनिया डैश भाग है, यानी उसमें कितने भाग हैं, तो सीधे सीधे आंसर हो जाएगा इसका तीन। इंसाइक्लोपीडिया ब्रिटेनिया बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया तो इसलिए आपको पता होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखते हैं। नेशनल ब्रिटिश नेशनल बिब्लियोग्राफी की आवृत्ति है, तो वो क्या होता है, साप्ताहिक, यानी कि साप्ताहिक होती है। चलिए आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर पंद्रह देखते हैं, ई ग्रंथालय लाइब्रेरी सॉफ्टवेयर डैश द्वारा विकसित किया गया है, तो वह एनआईसी, यानी कि एनआईसी द्वारा, नेशनल इंफॉर्मेशन सेंटर, आपको पता होना चाहिए। और निस्केयर, डीलनेट, सीए लाइब्रेरी नेट, ये आपको पता ही होना चाहिए। निस्केयर की कई बार जितनी भी मैं आपको, यानी कि आपको मैं दिखा रहा हूँ फुल फॉर्म, वो तो लिख लीजिए, और जितनी भी ओल्ड फुल फॉर्म यानी कि ओल्ड पेपर जो आपने ले रखा है उसमें से मिलते जा रहे हैं, तो आप उनकी फुल फॉर्म लिखते चल जाइए। यानी कि अब देख लिया आपने जो लाइब्रेरी सॉफ्टवेयर है। और एक आपसे ये पूछा जाता है, देखिए अब याद आ गया मुझे, लाइब्रेरी सॉफ्टवेयर आपसे ये पूछा जाएगा सबसे पहला सॉफ्टवेयर लाइब्रेरी सॉफ्टवेयर कौन सा था, ओपन सोर्स लाइब्रेरी सॉफ्टवेयर कौन सा है, और सोल, सोल लाइब्रेरी का सॉफ्टवेयर है, और सोल पे सबसे आसान सॉफ्टवेयर है, फ्री लाइब्रेरी सॉफ्टवेयर है, आपको पता होना चाहिए software soul library software important है। कई बार पूछा गया सोल के बारे में, सोल लाइब्रेरी सॉफ्टवेयर जो है उसके बारे में पता होना चाहिए। बल्कि देखिए मैंने एक दो बार यूज़ किया है soul library software. Soul library software मेरे तो जब भी मैंने उसे डाला है कंप्यूटर में, उसका कंप्यूटर की स्थिति मर गई है। तो इसलिए उस चीज़ को अगर आप देखना चाहते हैं तो एक बार दो बार डालिए बुक पर। अगर देखिए अच्छी जगह से डाउनलोड करोगे तो सही तरह मिल भी जाएगा, पर ज़्यादातर लाइब्रेरी सॉफ्टवेयर में उसमें दिक्कत है, सोल वाले में लाइब्रेरी सॉफ्टवेयर में दिक्कत है, वो पता नहीं उसमें क्या दिक्कत है, किस हिसाब से बनाया है, पर जब भी उसमें डालते हैं उसमें दिक्कत आती ही आती है। चलिए आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सोलह देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सोलह क्या कह रहा है, भारत में डैश के लाभ के लिए एन लिस्ट विकसित की गई है, तो वो है कॉलेज, यानी कि कॉलेजों की। चलिए क्वेश्चन नंबर सत्रह देखते हैं, व्यक्तियों और स्थानों के बारे में सूचना डैश में पाई जाती है, तो वो किसमें होगी, किसमें होगी आपको पता। देखिए आपसे इस तरह के क्वेश्चन में कहाँ क्या क्या पूछी जाती है, व्यक्तियों और स्थानों की पूछ लिया अब, ठीक है। फिर आएगा व्यक्तियों और क्षेत्रों की पूछेगा, यानी क्षेत्रों की घुमा फिरा के घुमा फिरा के आपसे क्वेश्चन पूछते हैं, यानी क्वेश्चन आपको इस तरह ही मिलेगा, क्वेश्चन में आपको चेंज नहीं मिलेगा। क्वेश्चन में चेंज क्या मिलेगा, कुछ नहीं मिलेगा, बस नाम चेंज हो जाएंगे, यानी कि नाम चेंज हो, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी डाइजेस्ट। चलिए आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर अट्ठारह देखते हैं, किस प्रकार के पुस्तकालय में बकाया प्रभाव आय का अतिरिक्त स्रोत होता है, तो यानी कि वो होता है अकादमी। देखिए आपसे अब ये आ गया क्वेश्चन, ठीक है, अतिरिक्त स्रोत, आय का अतिरिक्त स्रोत की बात आए, देखिए आय का अतिरिक्त स्रोत आपसे पूछे library_science में, यानी कि पुस्तकालय का अतिरिक्त स्रोत क्या होता है, तो पुस्तकालय का अतिरिक्त स्रोत है कोई फाइन है, ठीक है, फाइन है। आपने बहुत से लाइब्रेरी में देखा होगा कि फोटो स्टेट की मशीनें होती हैं, तो बहुत सारी बुकें इस तरह की होती है, जैसे कि हम लाइब्रेरी में किसी को भी वो बुक प्रोवाइड नहीं करा सकते, यानी कि लाइब्रेरी में वो बुक हम किसी को बाहर ले जाने के लिए नहीं दे सकते, तो लाइब्रेरी में स्टूडेंट उन बुकों को वहीं पर फ़ोटो स्टेट करा लेते हैं। और बहुत सारी लाइब्रेरी में आपने देखा होगा कि फ़ोटो स्टेट की मशीनें रखी होती है और लाइब्रेरी में वो फ़ोटो स्टेट की मशीन भी अतिरिक्त स्रोत है लाइब्रेरी का, तो इस चीज़ का ध्यान रखें। चलिए आगे चलते हैं। तो चलिए आगे चलते हैं। आगे क्वेश्चन नंबर उन्नीसवां, आइडियल प्लान, वर्लन प्लान, विरबल प्लान और नेशनल प्लान की संकल्पना डैश के द्वारा विकसित करी गई है, तो वो है रंगनाथन जी, यानी कि ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर बीस देखते हैं। क्वेश्चन नंबर बीस क्या कह रहा है, क्लास नंबर डैश का एक हिस्सा है, तो वो है कॉल नंबर का, यानी कि सॉरी कॉल नंबर का, ठीक है। चलिए book number, call number, class number आपको पता होना चाहिए, book number, class number, call number. चलिए आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर इक्कीस देखते हैं। भारत में ब्रिटिश राज के दौरान पुस्तकालय अध्यक्ष क्लब की स्थापना डैश में डैश में की गई, यानी कि डैश वर्ष और डैश वर्ष। और आपको पता ही है, देखिए हमारे देश में कोलकाता में ही अंग्रेज पहली बार आए थे। इसका आंसर देखिए सीधा सीधा आपको, कोलकाता में अंग्रेज आए थे, यानी कि कोलकाता में अंग्रेज की बात आती है, कोलकाता में अंग्रेज आए या मद्रास में, जहाँ जहाँ अंग्रेजों ने सबसे ज़्यादा चीज़ों को विकसित किया वहीं आपका आंसर मिलेगा। देखिए लखनऊ सीधे सीधे इसमें लखनऊ नहीं होने का, दिल्ली भी नहीं होने का, लाहौर भी नहीं होने का, बचा कोलकाता। कोलकाता में अंग्रेज आए तो अंग्रेजों ने उसका विकास किया, तो यानी कि आंसर भी वही होगा। क्वेश्चन नंबर बाईस देखते हैं। क्वेश्चन नंबर बाईस क्या कह रहा है, माला इन्फोजन मद्रास लाइब्रेरी एसोसिएशन की एक डैश है, तो वो है न्यूज़ लेटर, यानी कि ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका आंसर। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री देखते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री का सी I L I P की फुल फॉर्म क्या है, यानी कि पूरा नाम क्या है, तो आपको मैंने आप पहले बताया था फुल फॉर्म आप सारी याद कर, तो यानी कि आपको सारी फुल फॉर्म आपको याद होनी चाहिए। चाहे तो इसका आंसर होगा first charity institute of library and information, यानी कि इंफॉर्मेशन प्रोफेशनल, यानी कि ऑप्शन नंबर वन हो जाएगा इसका आंसर। चलिए आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर देखिए, सॉरी, चट्टोपाध्याय समिति की नियुक्ति डैश के द्वारा हुई थी, तो संस्कृति विभाग और भारत सरकार। संस्कृति विभाग से एक क्वेश्चन पूछा जाता है। देखिए अभी जो DSSSB का पेपर हुआ था, यानी कि सर्दियों में जो पेपर हुआ था जिसका रिजल्ट भी आ गया और बच्चे सेलेक्ट भी हो गए, उसमें संस्कृति विभाग से क्वेश्चन आया था और आपको पता होना चाहिए, यानी कि DSSSB का ये जो पेपर है जिसके पास भी हो वो शेयर कर दे, यानी कमेंट सेक्शन में मुझे बता दे, मैं आपको कांटेक्ट कर लूँगा और आपसे वो पेपर ले लूँगा। ठीक है बच्चों, चलिए आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 25 कह रहा है राष्ट्रीय पुस्तकालय मिशन का पुनर्गठन कितने वर्ष में किया जाता है? तो आपको सबको पता होगा ये तीन वर्ष में किया जाता है। चलिए क्वेश्चन नंबर 16 देखते हैं। पुस्तकालय कानून डैश में मदद करता है, तो वो करता है पुस्तकालय सेवा को बेहतर बनाने की, यानी कि पुस्तकालय कानून यानी कि लाइब्रेरी के जो लॉज हैं, यानी लाइब्रेरी के रूल्स हैं, वो लाइब्रेरी को बेहतर बनाने की। अगर आप लाइब्रेरी के छोड़े स्कूल को भी, स्कूल के भी रूल बनाए तो रूल को इसलिए बनाए जाते हैं बेहतर बनाने की, यानी कि घर की बात करें, चलिए घर की बात करें, यानी स्कूल छोड़िए अब घर की बात कर लेते हैं। घर में अगर रूल बनाए जाते हैं तो वो बेहतरी को बनाने के लिए, यानी बेहतर बनाने के लिए। क्वेश्चन नंबर 27, मॉडल पुस्तकालय विधेयक यानी कि डैश की मदद करता है, तो वो किसके है? पुस्तकालय अधिनियम का प्रारूप तैयार करने के लिए, यानी कि प्रारूप तैयार करने के लिए। चलिए क्वेश्चन नंबर 28 देखते हैं। डॉक्टर एस रंगानाथन के प्रथम मॉडल पुस्तकालय विधेयक में प्रस्तुत किया गया था, तो वो all India library conference Kolkata में। देखिए ज़्यादातर आंसर आपको कोलकाता और मद्रास मिलेंगे, कोलकाता, मद्रास और मुंबई ही मिलेंगे, क्योंकि ये जो तीन है के एम एम, कोलकाता, मुंबई और मद्रास। के एम एम इम्पोर्टेंट है लाइब्रेरी की दृष्टि से भी, अंग्रेजों की दृष्टि से भी और इतिहास की दृष्टि से भी।
चलिए आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन क्या कह रहा है? ट्वेंटी नाइन कह रहा है, भारत, स्वतंत्र भारत में पहली बार पुस्तकालय कानून डैश में पारित किया गया था, तो वो था मद्रास राज्य में। देखिए मैंने कहा था ना, कोलकाता आप रट लीजिए, के एम एम, कोलकाता, मद्रास और मुंबई, इनमें आपको सारी चीज़ें मिल जाएंगी। हैदराबाद हैदराबाद छोड़ दीजिए, कोलकाता, मद्रास और मुंबई। अब कोलकाता और मद्रास है इसमें तो कन्फ्यूज़न होती है, तो इस चीज़ के लिए आपको पता होना चाहिए, यानी रटिए पेपर को या याद करिए। क्वेश्चन नंबर तीस देखते हैं। निम्नलिखित अधिनियमों में से किसने पुस्तकालय उपकरण का प्रावधान नहीं किया, यानी प्रावधान नहीं किया, नहीं पे आप पहले अंडरलाइन के लगा दीजिए, तो महाराष्ट्र सार्वजनिक पुस्तकालय अधिनियम, यानी कि ऑप्शन नंबर सी आ जाएगा हमारा। चलिए आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन क्या कह रहा है? निम्नलिखित में से किस राज्य में छात्रों के आठवीं कक्षा में पहुंचने पर उनके लिए पुस्तकालय की सदस्यता की शर्त अनिवार्य है? और पुस्तकालय शर्त का मतलब ये है आपको उनकी मेंबरशिप, यानी कि मेंबरशिप की बात करा गया, लाइब्रेरी मेंबरशिप की बात कर रहा है, और वो है छत्तीसगढ़, यानी कि छत्तीसगढ़ की बात कर रहा है। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी टू देखते हैं। थर्टी टू क्या कह रहा है? इनमें से किस राज्य में पुस्तकालय विभाग शिक्षा विभाग का एक प्रकोष्ठ सेल है, यानी कि प्रकोष्ठ सेल है, तो वो है अरुणाचल प्रदेश। आपसे एक क्वेश्चन मैं पूछता हूँ अरुणाचल प्रदेश से, अरुणाचल प्रदेश यानी कि एपी की जो राजधानी है वो क्या है, और जो एपी की टॉप की यूनिवर्सिटी है उसका नाम क्या है। चलिए आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री देखते हैं। पुस्तकालय सेवाओं के लिए डैश के मोर करना, यानी कि आर आर एल एफ का मुख्य कार्य क्या है, तो वो है सहायक कार्यक्रम, यानी कि सहायक कार्यक्रम की बात कही गई है। चलिए आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर देखते हैं। श्रेय प्राभारीकरण यानी कि यानी ऑर्गेनोमिक्स को डैश के तौर पर यूज किया जाता है, तो वो है मानव कारक इंजीनियरिंग, यानी कि ऑप्शन नंबर सी। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव देखते हैं। अवधिक यानी कि अवधानिक रिकॉर्ड यदि हस्त रूप में यानी कि हैंड रिटर्न में रखे जाते हैं तो इन्हें डैश में रखा जाना चाहिए, यानी कि आना इसका आंसर आ जाएगा कोडेक्स या लिंडेक्स।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यूनेस्को एक पुस्तक को डैश वाले एक बिंदु हुए गैर अवधिकरण प्रकाशन के तौर पर परिभाषित करती है, तो वो है 49 या इससे अधिक पृष्ठ, यानी कि 49 पन्ने। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इस चीज़ का ध्यान रखें। क्वेश्चन नंबर 37 देखते हैं। ई जर्नल डैश के लिए प्रयुक्त एक पद है, तो वो है ई जर्नल इलेक्ट्रॉनिक पत्रिकाओं के लिए, यानी कि ई जर्नल किसके लिए बात कर रहा है, इलेक्ट्रॉनिक पत्रिकाओं, यानी कि ई से आपको ई बुक, ई जर्नल, ठीक है, ये सब चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। ई न्यूज़पेपर, आजकल ई न्यूज़पेपर का बहुत चलन है, तो आपको ये सब चीज़ें पता होनी चाहिए। चलिए क्वेश्चन नंबर 38 देखते हैं। Question number thirty question number thirty eight कह रहा है नेटवर्क चार्जिंग सिस्टम वर्ष डैश में प्रारंभ किया गया था, तो वो 1900 में, यानी कि सदी के शुरुआत में शुरू किया गया था। चलिए क्वेश्चन नंबर 39 देखते हैं। स्टाफ विकास में किस पुस्तकालय के कर्मचारी का डैश सुनिश्चित किया जाता है, तो वो है व्यक्तिगत और पेशे विकास। अब आपसे एक क्वेश्चन मैं पूछता हूँ, P O S T post corb C O P, ये आपको बताना है क्या है और इसकी फुल फॉर्म भी बतानी। तो इसकी फुल फॉर्म आप बताइए और इसको किसने क्या स्टार्ट किया गया था, यानी इसकी जो प्रतिपादक है, यानी इसके प्रतिपादक भी आपको मुझे बताने हैं। क्वेश्चन नंबर 40 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 40 पे आ गए हैं। क्वेश्चन नंबर 40 क्या कह रहा है, सार्वजनिक पुस्तकालय स्टाफ के लिए अपेक्षित मुख्य गुण एवं कौशल है, तो वो क्या है? आपको मैंने एक ट्रिक बताई थी ए एंड बी बहुत वाली। तो समाज के विभिन्न सदस्यों के साथ संचारण, यानी एक तरह से तालमेल बैठाना और भाषा के द्वारा ही तालमेल बैठाया जा सकता है। जैसे आप अगर लाइब्रेरियन हैं तो लाइब्रेरी के तौर पर आपको आपका व्यवहार, आपकी बोलने की शैली और बोलने की कला और आप सदस्यों को जोड़ने का प्रभाव रखें। और जागरूक, आपको किताबों के लिए जागरूक होना चाहिए, यानी प्रतियोगी एक तरह से आप पूरे पूरे लाइब्रेरी में प्रयोग कर सकें। जैसे आपके पास 10 बुक आई, 10 बुक, 10 बुक आई और 10 बुक में आपको पता होना चाहिए कि क्या-क्या कहा गया है किस किस बुक में, यानी 10 बुक और 10 बुक में आपको पता होना चाहिए क्या-क्या आया है क्या-क्या नहीं, तो जिससे आप पाठक को भी बता सकें कि ये बुक अच्छी है, आप इस बुक को पढ़िए।
चलिए क्वेश्चन नंबर 41 देखते हैं। 41 क्या कह रहा है, कौन से पुस्तकालय संयुक्त राष्ट्र संघ के एक न्यायसी पुस्तकालय के रूप में काम करते हैं? तो वो है दिल्ली पब्लिक लाइब्रेरी, यानी कि ऑप्शन नंबर ए। चलिए आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 42 क्या कह रहा है, राष्ट्रीय पुस्तकालय मिशन की स्थापना वर्ष डैश में की गई थी। तो आपको ये पता होना चाहिए, इसका आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 42 का ऑप्शन नंबर बी 2012, यानी 2012 जाएगा इसका आंसर। क्वेश्चन नंबर 48 देखते हैं, भारत में कितने राज्यों में जुलाई 2013 तक पुस्तकालय विधेयक लागू किया गया था? तो ये 19 है। और ये जो क्वेश्चन है लाइब्रेरी के पेपर में, यानी कि अगर 100 पेपर लाइब्रेरी के हुए हैं तो 100 में से 50 में पूछा ही गया है। ठीक है, अधिनियम के ऊपर क्वेश्चन पूछा गया है। चलिए आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 44 क्या कह रहा है, सार्वजनिक पुस्तकालय भारतीय मानक ब्यूरो के द्वारा दिशा निर्देश में निम्नलिखित में से कौन सा ब्यूरो है? तो वो है किसी पुस्तकालय के लिए उपेक्षित ब्यूरो, यानी कि ऑप्शन नंबर बी आ जाएगा इसका आंसर। चलिए क्वेश्चन नंबर 45 देखते हैं। 45 क्या कह रहा है, पुस्तकालय मानकों का पालन निम्नलिखित में परियोजना किया जाता है, यानी कि प्रयोजनित किया जाता है। तो आपको पता ही है ग्रंथ सूची रिकॉर्ड का आदान प्रदान, यानी कि ऑप्शन नंबर बी। और एक चीज़ आपसे पूछता हूँ मैं, आपने लाइब्रेरी, अगर लाइब्रेरी लोन के बारे में सुना है, लाइब्रेरी लोन, तो लाइब्रेरी लोन के बारे में आपको पता होना चाहिए। लाइब्रेरी लोन एक इम्पोर्टेंट चीज़ है, जैसे कि अगर हमारे पास बहुत सारी चीज़ें नहीं हैं तो हम लाइब्रेरी लोन के तौर पर भी लेते हैं। लाइब्रेरी लोन का कॉन्सेप्ट अच्छा लगा कॉन्सेप्ट, यानी कि एक तरह से अच्छा कॉन्सेप्ट माना जाता है। जैसे सहयोग की भावना उत्पन्न वाली बात होती है कि आज आप मेरी मदद करें और मैं कल आपकी मदद करूँगा, इसलिए उसे लाइब्रेरी लोन के तौर पर माना जाता है। चलिए क्वेश्चन नंबर 46 देते हैं। राजा राम मोहन राय लाइब्रेरी फाउंडेशन की स्थापना का प्रयोजन क्या था? तो वो आपको पता ही, सार्वजनिक पुस्तकालय के विकास के लिए वित्तीय और अन्य सहायता मुहैया कराना, यानी कि library R R R triple R R L F, यानी ट्रिपल आर आर एफ मिलेगा या फिर इस तरह का आर आर एफ मिलेगा, क्योंकि राजा राम को एक राजा राम राजा सॉरी राजा और आप देखते हैं राजा राम मोहन राय लाइब्रेरी फाउंडेशन, इस तरह पढ़ा जाता है बहुत सी जगह से। तो आपको पता ही है इसका क्या काम था भाई, धन प्रदान करना, सहयोग प्रदान करना, एक तरह से पूरे इंडिया में लाइब्रेरियों का जोर या फिर एक तरह से स्थापित करना, पूरी लाइब्रेरियों को स्थापित करना और लाइब्रेरियों के द्वारा उनको जो पाठक है या फिर जिस जिनके पास किताब नहीं है और उनको किताब महंगी है, यानी कि जैसे आज के टाइम पे भी अगर हम अच्छी किताब या फिर बहुत सारे ऑथर की किताब पाँच पाँच हज़ार दस दस हज़ार तक की मिलती है और बच्चे अफोर्ड नहीं कर पाते, तो वो जो किताबें हैं वो लाइब्रेरी में जाके पढ़ते हैं या फिर उनके जीरोक्स करा लेते हैं। आजकल तो डिजिटल दौर चल रहा है, तो डिजिटल में उसका सब्सक्रिप्शन लेके या फिर उसको एक बार खरीद के और डिजिटल रूप में वो बहुत ही सस्ते रूप में मिल जाती है। तो इस चीज़ का फ़ायदा बहुत मिला है, यानी कि लाइब्रेरी से जुड़ने के बाद पाठक को बहुत सारी मददें मिली हैं। और आजकल जब से इंटरनेट का दौर आया तो इंटरनेट के दौर में भी बहुत सारी चीज़ें जुड़ी हैं। क्वेश्चन नंबर 47 देखते हैं, किसी सार्वजनिक लाइब्रेरी की यानी पुस्तकालय के लिए उनमें से किसी की अनु सॉरी आवश्यकताएं पूरी करनी ज़रूरत होती है तो वो होती है स्थानीय समुदाय, यानी कि ऑप्शन नंबर ए हो जाएगी। चलिए आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 48 देखते हैं। संदर्भ सेवा की संकल्पना पहली बार डैश के द्वारा आरंभ की गई थी, तो वो थे एस ग्रीन, यानी कि Sylvan S Green, option number C हो जाएगा। चलिए आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 49 देखते हैं, सेकंड लास्ट क्वेश्चन है। संदर्भ रचना शब्द पहली बार पुस्तकालय पत्रिका में डैश में प्रकाश सामने आया, यानी कब आया? 1891। अब देखिए इसका कोई रोल नहीं है। और इसने क्या पूछे, शब्दावली पहली बार, शब्द पहली बार, भाई शब्द हमें क्या पता कब आया, अगर कोई क्या कहने लगे हमें क्या पता कब आया, तो ये भी चीज़ें हमें लाइब्रेरी में पता होनी चाहिए, छोटी छोटी चीज़। भाई कोई आपसे पूछे लाइब्रेरी शब्द पहली बार कब आया, इतिहास के पन्ने ढूंढो, तो ये सब चीज़ें आपको लाइब्रेरी, लाइब्रेरी का मतलब ही यही है, लाइब्रेरियन का मतलब ही यही है। लाइब्रेरी में अगर लाइब्रेरी में बैठा है और लाइब्रेरी में हज़ार किताब है या दस हज़ार किताब है, दस हज़ार किताब को का आपको पता होना चाहिए। अच्छा लाइब्रेरियन वही है। अगर आप ये मानते हैं कि लाइब्रेरी में किताब है बस भर दो, किसी भी तरह से भर दो और अपने तौर पर लगा कर उसे छोड़ दो, तो वो लाइब्रेरियन नहीं माना जाता। लाइब्रेरियन का मतलब ही है आप में जो दस हज़ार किताब है, दस हज़ार का पता होना चाहिए कि कहाँ क्या बुक रखी है।
जिससे आपको यानी आप अपने पाठक को एक इशारे पर ये बता सको कि किताब कहाँ है और आप समय व्यर्थ न करिए, यानी कि आपको पाठक का समय बचाना है और समय उपयुक्त होता है। ये कौन से five laws of library science में बताया गया है, यानी कि आप कमेंट सेक्शन में मुझे बताइए। फिर चलते हैं आगे, लास्ट क्वेश्चन है हमारा। लास्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, क्वेश्चन नंबर फिफ्टी, पुस्तकालय कानून डैश के विकास से संबंधित है, तो वो है सार्वजनिक पुस्तकालय, यानी कि ऑप्शन नंबर फर्स्ट हो जाएगा सार्वजनिक पुस्तकालय। आइए पब्लिक लाइब्रेरी, पब्लिक लाइब्रेरी हमारे इंडिया में शुरू ही इसलिए करी गई जिससे सबको जोड़ा जाए एक तरह से, जो पैसों की कमी यानी कि पैसों की कमी के द्वारा पाठक अपने पुस्तकें नहीं पढ़ पाता, तो उस तरह से पाठक को एक जरिया प्रदान किया गया पुस्तकालय के द्वारा। ठीक है बच्चों, ये जो फिफ्टी क्वेश्चन है यानी कि आज की जो क्लास है हमने कवर करी और कवर करके जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन थे आपने देखे। मैं फिर दोबारा कहूँगा, आपको किताब उठानी है और किताब कोई अच्छी सी किताब ले लीजिए जिसमें पाँच सौ पन्नों से या छह सौ पन्नों से नीचे पन्ने ना हो, और उसमें किसके पन्ने हो, यानी कि राजस्थान के, केवी के, nvs के, DSSSB के, इसरो वाले जो इसरो वाला जो पेपर होता है इसरो वाले के, यानी कि सभी के सारे नेट के, इनके पेपर जब आप ओल्ड पेपर याद करेंगे तब कहीं आप ये सोच के चलिए कि लाइब्रेरी का मैंने सत्तर से अस्सी परसेंट कवर करा है। क्योंकि भाई देखिए, जो बीस परसेंट मैं छोड़ रहा हूँ वो क्यों छोड़ रहा हूँ, क्योंकि आप जब पेपर पूरे कर लेंगे तब भी आपको याद नहीं होंगे, क्योंकि लाइब्रेरी में बहुत सारे क्वेश्चन, जैसे अब आपसे पूछ लिया जाए, मैं ये क्वेश्चन पूछता हूँ, ए जो है वो डीडीसी में किसका है, सॉरी डीडीसी बोल रहा हूँ, सीसी में किसका है, तो सीसी में आप ए बताइए। और अगर डीडीसी में पूछ लूँ, डीडीसी में चार सौ इक्कीस किसका है या फिर चार सौ बीस किसका है, पाँच सौ तीस किसका है, तो ये सब चीज़ें इस तरह के क्वेश्चन जो हैं वो आपको प्रैक्टिस करने पे ही याद होंगे। ठीक है बच्चों, आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आए। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, जिससे आपको इस तरह की वीडियो मिलते रहे और इस तरह की वीडियो का आप फ़ायदा उठा के और अपना एग्ज़ाम क्लियर कर सकें। Thank you.